बारिश ने जैसे सब कुछ तबाह करने की ठान रखी हो और हम ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जो तस्वीरें राज्यों से सामने आ रही हैं वो दिल दहला देने वाली हैं। जी हाँ, कई राज्य इस वक्त पानी पानी है, जिंदगी हलकान और परेशान है। दिल्ली से लेकर राजस्थान, केरल से लेकर हिमाचल प्रदेश, सब तरफ सिर्फ जल प्रलय ही नजर आ रहा है। लोगों के मकान, दुकान, आशियाने सब कुछ पानी में ताश के पत्तों की तरह ढहते हुए नजर आते हैं। केरल में जिस तरीके से विनाश लीला प्रकृति ने खेली, चार गांव पूरी तरह से अस्तित्व विहीन हो गए। लोगों का अता पता नहीं है। 200 से 50 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। वायनाड जिले में सोमवार को ये भूस्खलन और उसके बाद चार गांव पूरी तरह से मिट गए। प्राकृतिक आपदा की वजह से 250 लोगों की मौत हो गई है, ये आधिकारिक आंकड़े हैं। बड़ी संख्या में लोग घायल हैं, कुछ लोगों का तो पता ही नहीं है। कई लोग अभी भी मलबे के अंदर दबे हुए, ऐसी आशंका जाहिर की जा रही है। 3000 से ज्यादा लोगों का रेस्क्यू हुआ है। भारी बारिश के बीच कीचड़, चट्टान और पेड़ों के बड़े-बड़े मलबे नीचे आए और यही वजह है कि रेस्क्यू ऑपरेशन में भी काफी परेशानी उठानी पड़ रही है। चूरलमाला को मुंडक्कई के बीच जो पुल बहा था उसे एक बार फिर से यहाँ पर बनाने के लिए सेना के जवान डटे हुए हैं ताकि रेस्क्यू ऑपरेशन को तेजी से चलाया जा सके। वायनाड से जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वो तबाही की कहानी को खुद ब खुद बयां करती हैं। विनाश लीला के निशान जो हैं वो अपने पीछे ये पूरा का पूरा इलाका दिखा रहा है। केरल की ये तस्वीर पूरे देश को झकझोर देने के लिए काफी है। राहुल गांधी इस बीच वायनाड पहुंचे हैं, वहां पर पीड़ितों से वो मुलाकात कर रहे हैं। लैंडस्लाइड में जहां 250 लोगों की मौत की जानकारी सामने आ रही है, इसके बाद रेस्क्यू ऑपरेशन में सेना के जवान लगे हुए हैं। ग्राउंड पर इनकी मौजूदगी है जो कई स्तरों पर लोगों की मदद कर रहे हैं। वायनाड के बाद अब हिमाचल प्रदेश में भी कुदरत का कहर देखने को मिला है। शिमला और मनाली के साथ कई जगहों पर बादल फटने की तस्वीरें सामने आई हैं। हिमाचल प्रदेश में बारिश ने तबाही मचा दी है। कुल्लू के निरमंड ब्लॉक और मंडी जिले में बादल फटने की वजह से लोगों के मकान ध्वस्त हो गए, ध्वस्त हो गए हैं। मकान, स्कूल और अस्पताल जैसे सब कुछ बर्बाद हो गया हो। तीनों जगहों पर करीब 50 से ज्यादा लोग लापता बताए जा रहे हैं। कई लोगों को सुरक्षित बचाया गया है। बादल फटने की घटना के बाद मंडी के स्कूल और शिक्षा संस्थान बंद कर दिए गए हैं। राहत और बचाव कार्य यहां भी लगातार युद्ध स्तर पर चल रहा है। राजस्थान की तस्वीर यहां से कुछ ज्यादा अलग नहीं है। हर तरफ पानी ही पानी है और आज राजस्थान से भी एक ऐसी तस्वीर आई जहां पर बेसमेंट में पानी भरने की वजह से बिहार के एक परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई।
दिल्ली के कई इलाके जलमग्न हैं। लगातार बारिश की वजह से घुटनों भर पानी में लोगों को आवाजाही करनी पड़ रही है। कुदरत जब कहर बनकर टूटती है तो अपने पीछे तबाही के निशान छोड़ जाती है। इंसान अपने लिए सिर्फ रहम की दुआ करता है। सवाल यही कि क्या सिर्फ इसके लिए प्रकृति की को दोषी मानना ठीक है या हम सब इसके लिए दोषी हैं? वक्त रहते इसे सोचने की ज़रूरत है, इस पर कदम उठाने की ज़रूरत है। आगे जाकर न जाने ये विनाश लीला किस रूप में नजर आए। इस खबर पर क्या है आपकी राय, बताइएगा ज़रूर।